कार्तिक व्रत संबंध में थोड़ा सा आलोचना करेंगे। कार्तिक व्रत, ये चतुर्मास्य व्रत जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है। उसके अंदर ये कार्तिक व्रत श्रीमद् भागवत महापुराण में है। अम्बरीश महाराज कार्तिक व्रत उद्यापन किए हैं, कार्तिक व्रत किए हैं, एकादशी समन्वित जो कार्तिक व्रत। तो ये कार्तिक व्रत विशेष महिमान्वित समस्त वैष्णव मात्र ही जो राधारानी के उपासक है, जुगल किशोर के उपासक है, उनके लिए अपरिहार्य है। ऐसा कहते हैं जो कार्तिक व्रत में जो कोई नियम नहीं लेकर के स्वेच्छाचारिता पूर्वक जो भी भजन करते हैं अपनी इच्छा अनुसार, बोलते उसको वैष्णव कहा नहीं जाएगा। इतना तक कहे हैं, उसको वैष्णव कहा नहीं जाएगा। कोई ना कोई ना कोई तुम्हारा सामर्थ्य नहीं है, कोई ना कोई नियम तुमको लेना पड़ेगा, औचित्य है, ये तुम्हारे भलाई के लिए। ये नहीं भगवान कुछ चाहते हैं तुमसे, ऐसा नहीं, भगवान का कोई लेना ना देना, भगवान से कोई मतलब नहीं, तुम्हारे कल्याण के लिए ही भगवान ऐसे उपदेश करते हैं, है ना, तुम्हारा मंगल तुम कर लो। तो कार्तिक व्रत में जो विशेष अनुष्ठान लेकर के जो उद्यापन करते हैं उसमें भगवान बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। ये व्रत धारण करके। व्रत के तो बहुत सारे नियम है, बहुत कुछ है, लेकिन इसमें पास प्रधान है। पास कोई कोई अगर हमारे द्वारा कोई और कठोर तपस्या इत्यादि नियम करना हमारे द्वारा संभव नहीं होता है तो कम से कम ये पास अवश्य करेंगे। पहला नंबर है प्रातः स्नान। ब्रह्म मुहूर्त में सूर्योदय के एक घंटा पहले कम से कम स्नान करना चाहिए, प्रातः स्नान। फिर तुम्हारा दीपदान, प्रतिदिन भगवान को उद्देश्य करके दीप प्रज्वलन करके उस दीपदान मंदिर में हो, अपने ठाकुर घर में हो, दीपदान करना चाहिए। तीसरा नंबर है तुलसी सेवन। तुलसी है भक्ति देवी, साक्षात भक्ति देवी। तुलसी रोपण, तुलसी खाद आदि पानी उनी देना, दंडवत परिक्रमा इत्यादि तुलसी सेवन। चौथा नंबर है श्रीमद् भागवत श्रवण। भागवत है भगवान के वांग्मय विग्रह। जब भगवान अंतर्धान करेंगे, जब प्रभास क्षेत्र में सब मुनि ऋषि आ गए हैं, चारों ओर से सब परिवेष्टित होकर के रो रहे हैं, भगवान कह रहे हैं आप लोग क्यों रो रहे हैं?
क्या बात है? कहते हैं प्रभु हम लोग जान गए हैं, आप लीला संवरण करेंगे, आप मर्त्य लीला संवरण करके आप नित्य धाम चले जाएंगे, तो हम लोग किसके सहारा में रहेंगे? आप जाने का बाद ही ये समस्त धरित्री काल ग्रासित होकर के एक कलियुग आ जाएगा, तो हम लोग फिर किसके शरण में रहेंगे? बोलता है आप लोग ऐसा क्यों सोच रहे हैं, आप लोग ज्ञानी होकर के ऐसा शब्द क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हम तो सर्वव्यापक हर समय विद्यमान है, हमारे ये आविर्भाव तिरोभाव मात्र है, लेकिन हम हर समय हैं। जब ये आप लोग चिंतन करेंगे आपके हृदय में हमको अवश्य दर्शन करेंगे। ऐसे नहीं जो हम चले जाएंगे फिर आएंगे नहीं, ऐसे नहीं, हम, हम व्याप्त है। मया ततमिदं सर्वं जगत अव्यक्त मूर्तिना, अव्यक्त जगत चराचर व्याप्त मैं ही हूँ। मत्त अपरतरंग नान्यत, हमसे परे और कोई तत्व है ही नहीं। मैं ओतप्रोत समस्त वस्तु पदार्थ के भीतर मैं ही हूँ। इसलिए ऐसे वियोग चिंता करना उचित तो आप लोगों को तो है नहीं, क्यों आप लोग सब ज्ञानी हैं। बोलते ना, फिर भी प्रभु आपके दर्शन से, आपके सानिध्य में जो शांति, जो आनंद हमको, हम लोगों को मिलता है, जो प्रेरणा मिलती है, वो तो मिलेगा नहीं ना। आप तिरुभाव के दशा में फिर हम किसके सानिध्य में जाकर के संतप्त हृदय को शांत करेंगे? ये बस ये चिंता करके हृदय व्यथित हो रहा प्रभु। बोलते आप लोग चिंता मत कीजिए, हम श्रीमद् भागवत महापुराण के श्लोक जो है ना, शब्द है, उसमें शब्द रूप में हम विराजमान रहेंगे। श्रीमद् भागवत है तो मान लीजिए मैं हूँ, मेरे ही स्वरूप है श्रीमद् भागवत महापुराण। इसलिए श्रीमद् भागवत श्रवण ये एक प्रधान अंग है। और उद्यापन, उद्यापन माने फिर जब एक महीने के अंत में दो चार साधु संत जैसे भी हो, आपका जैसे सामर्थ्य, कोई ना हो, कम से कम एक दो साधु भी संत भी इस तरह से भोग लगा करके उनको निवेदन कर दीजिएगा, ये है, ये करना है। और बाकी जो नियम करेंगे, अधिक से अधिक नियम, जैसे आप भूमि शयन, केश विन्यास आदि, तेल तैल आदि संपर्क में नहीं रहना है, तेल मर्दन करना नहीं है, केश में तेल नहीं देना चाहिए, और कपड़ा में साबुन नहीं देना चाहिए, शरीर में साबुन नहीं देना चाहिए। इस तरह से व्रत धारण करके एक महीना रहना चाहिए भूमि शयन। और खाने पीने में जो तेल मिर्च मसाला ये सब परित्याग करना, जो विशेष नियम लेकर के जो भजन करेंगे उनके लिए। जो असमर्थ हैं, वृद्धावस्था, और बीमारग्रस्त है उनके लिए नहीं। ऐसी स्थिति में ऐसे उबले हुआ हविष्यान्न, हविष्यान्न नमक, सौंधा नमक चलेगा, घी चलेगा और इसमें काली मिर्च चलेगा। इस तरह से हविष्यान्न प्रस्तुत करके निवेदन करके फिर आपको स्वीकार कीजिएगा। कोई संभव हो तो एक बार, अगर असंभव हो तो एक बार ही उत्तम है। एक बार आहार जो लेंगे, शाम को दूध दूध ले सकते हैं, है ना। और वैदिकग्रस्त है, कोई और कोई कारण है तो ठीक है, दो बार ले लीजिए इस तरह से। और ये प्रातः स्नान तो करना ही है, साधु संग करना है, यथासंभव कोई कोई सामर्थ्य है, कोई मौन व्रत ले लेते हैं और बाहरी कोई वस्तु वो, वो स्वीकार नहीं करते हैं, कोई निमंत्रण भंडारा स्वीकार नहीं करते हैं, कोई बाहर के बनावटी द्रव्य वो स्वीकार नहीं करते हैं, अपने बनावट अपने हाथ से बनाई हुई पकाई हुई जो वस्तु हैं उसको ही शुद्धाचार के साथ बना करके निवेदन करके फिर जाके वो स्वीकार करना चाहिए इस तरह से। फिर वृथा वाक्य और भी बहुत सारे हैं, जैसे किसी से क्रोधित नहीं होना, किसी को कटु वाक्य शब्द प्रयोग नहीं करना, कोई अत्याचार करे कुछ भी करे फिर भी उसको प्रतिवाद नहीं करना, काय मन वचन से किसी को दुखी नहीं करना, ये होना चाहिए। ऐसा नहीं हम व्रत धारण करते हैं उधर हल्ला चिल्ला लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, किसी को दुखी कर रहे हैं, किसी का निंदा कर रहे हैं, तो तुम्हारा वृथा व्रत है, ये व्रत तो कोई काम के नहीं है। भले तुम व्रत मत करो, लेकिन साधु जो है वो तो काय मन वचन से जस्मन नदी जते लोको लोकान नदी चजा हर समस्या भय बेगर मुक्त जस हमें प्रिय। जो किसी को उद्वेग नहीं देते, जस्मन न उद्विजते लोको, जो किसी को उद्वेग नहीं देते हैं, लोकान न उद्विजते चजा, दूसरे के द्वारा भी उत्तक्त तो नहीं होते हैं, हर्ष अमर्ष भय उद्वेग से मुक्त वो मेरा भक्त है, मैं उसको बहुत प्यार करता हूँ। तो नियम सेवा में कार्तिक व्रत में इस तरह से प्रतिज्ञा करना चाहिए, काय मन वचन से हम किसी को उद्वेग नहीं देंगे, किसी को कुछ नहीं कहेंगे, कोई दुखी करने का चेष्टा करने से भी हम काय मन वचन से हम उनको कोई प्रकार कष्ट प्रदान नहीं करेंगे, वृथा वाक्य नहीं करेंगे, शब्द के द्वारा कभी किसी का निंदा नहीं करेंगे, जहां संभव हो शब्द बोलना नहीं। अनुद्वेगं करं वाक्यं सत्यं प्रियं हितं च यत् साध्याभ्यासनं चैव वाङ्मयं तप उच्यते। ये वाचिक तपस्या साधक के लिए, गृहस्थी हो चाहे त्यागी हो, ये वाचिक तपस्या, क्यों शब्द के द्वारा ही बड़ा बड़ा अनर्थ हो जाता है, बड़ा बड़ा अपराध लग जाता है शब्द के द्वारा। अनुद्वेगं करं वाक्यं, जिस शब्द के द्वारा किसी का उद्वेग नहीं होता है। सत्यं, ऐसे नहीं झूठ बोल के उनका मनोरंजन करोगे, सत्य होना चाहिए।
फिर प्रियंग, ऐसा नहीं उनको सुनने में अच्छा लगेगा, प्रिय मीठी वचन, फिर उसमें भी होगा नहीं, हितंच जत, फिर उस शब्द को जरा उनका हित भी होना चाहिए। अनुद्वेगकार, प्रिय, प्रिय माने अच्छा लगेगा और हितकारी होना चाहिए, तीनों होना चाहिए। ऐसे शब्द हो तो बोलो, ऐसे शब्द नहीं आए तो चुप रहो, मौन रहो, कुछ बोलना नहीं है ना। तो ये ये साधना का अंग है। हम लोग बाहर ही क्या करते हैं, हम लोग ज्यादातर चतुर्मास करते हैं, क्या करते हैं जानते हैं? अवगुण सब उस तरफ तो कोई ध्यान नहीं, और खाने पीने का कौन कितना कठोर, बस कोई तो फलाहारी चल रहा है, फलाहार खा रहे मन, अरे फलाहार तो पशु पक्षी बहुत फलाहारी है, तो क्या हुआ, फलाहार से क्या होता है? हाँ, ये चित्त शुद्धि के लिए, अंतःकरण शुद्धिकरण के लिए उपाय मात्र, लेकिन ये भजन नहीं। मन को संयमन करने के लिए एक प्रक्रिया विशेष है, वो भजन नहीं। हमारे असंयत चित्त वृत्ति है, तो चित्त भी तो संयमित करने के लिए हमारी ये सब नाना प्रकार साधना ये करना चाहिए, है ना। ये भजन नहीं, लेकिन उसके प्रति हमारे ज़्यादा वो तो मौन है उधर, फिर शाकाहारी है, और उधर तो देखो इसको डांट रहे हैं, उसको ये कर रहे हैं, उसको ये कर रहे हैं, कोई लगाम नहीं, अपने आचरण के ऊपर कोई लगाम नहीं। ऐसे व्रतों कुछ लाभदायक नहीं है। हाँ ठीक है, आहार शुद्धि होना चाहिए, संग शुद्धि होना चाहिए, हैं? फिर किसी को उद्वेग नहीं देना है, कोई झूठ नहीं बोलना है, किसी को शब्द के द्वारा किसी को कष्ट नहीं पहुंचाना है, किसी का निंदा नहीं करना है, हैं? मुख में हरिनाम छोड़ करके, भगवत कथा छोड़ करके और कोई शब्द प्रयोग नहीं करना है। इस तरह से एक व्रत धारण करके एक महीना अनुष्ठान करना जरूरी है। ये है हमारे कार्तिक व्रत की विशेष महिमा, है ना। क्या बोल रहे हो?
ब्रजवास की महिमा बहुत बताते हैं।
हाँ,
कार्तिक मास में ब्रजवास की महिमा।
हाँ, वो तो विशेष है, कार्तिक महीना में ब्रजवास करना, ये तो विशेष महिमा संपन्न है, और उत्तम है धामवास।
माने कोई धामवास नहीं कर पाए ब्रजवास, मानसिक रूप से अगर कोई जैसे मानो गिरिराज परिक्रमा लगाए या बरसाना की लगाए या vrindavan की लगाए और स्नान इत्यादि।
है, मानसिक चिंता, मानसिक सेवा, ये तो विशेष महिमा है। अगर शरीर के द्वारा संभव ना हो तो मन में ऐसे ब्रजवास कर रहे हैं, ऐसे चिंतन करना, गिरिराज परिक्रमा लगा रहे हैं, राधा कुंड स्नान कर रहे हैं, ऐसे ऐसे निजे अपना सिद्ध देह करिया चिंतन, रात्रि दिन शिव राधा कृष्ण चरण। मन में अपने नित्य स्वरूप चिंतन के साथ जो मैं राधा रानी के ऐसे सहचरी हूँ और राधा रानी की सेवा में हूँ, ये ऐसे भावना तो रहना चाहिए।
विशेष रूप से फलाहार रहना सुयोचित है। और फिर सब्जियों में एक आलू,
सब्जी में क्या बहु बीज वाला सब्जी निषेध है, जिसमें ज़्यादा बीज होता है। इसका भी साइंटिफिक कारण है। बहु बीज जो सब्जी है ना, उसमें कीड़ा लगता है, और जिसमें बीज नहीं है उसमें कीड़ा नहीं लगता है। जैसे आलू में कभी सड़ जाएगा कीड़ा नहीं लगेगा, है ना। शकरकंद है कभी कीड़ा नहीं लगेगा, है। पपीता मान्यता है, क्यों? पपीता में कभी कीड़ा नहीं लगता, इसलिए बहु बीज होते हुए भी पपीता चलता है। जैसे करेला है उसमें कीड़ा पड़ जाता है, भिंडी है उसमें कीड़ा पड़ जाता है, ये कद्दू है उसमें कीड़ा पड़ जाता है। इसीलिए बताया है जिसमें कीड़ा पड़ जाता है तो ऐसे तो मानेगा नहीं ना किसमें कीड़ा पड़ता है नहीं पड़ता है, बहु बीज बस छोड़ दो। यह है साइंटिफिक कारण, है ना। ये सादा सबसे आलू अच्छा है, आलू तो एक महीना कोई बात नहीं।
वैसे पपीता, कच्चा केला, कच्चा पक्का दोनों, और हाँ शकरकंदी चल सकती है, और फलाहार इत्यादि, मूंग की दाल चल सकती है,
हाँ। हाँ, फल चलेगा, फल शकरकंदी चलेगा, मूंग की दाल चलेगा, और मसूर मसूर दाल थाल ये सब नहीं चलेगा, उड़द दाल नहीं चलेगा, मूंग की दाल चलेगा।
और जी जी दोनों प्रकार की धोवा और छिलका दोनों चल सकती है। एक हम
दलिया खा सकता है, खिचड़ी खा सकता है, भात खा सकता है, रोटी खा सकता है, सब चलेगा। सिर्फ तेल मिर्च मसाला वर्जित, सेंधा नमक चलेगा और घी चलेगा और काली मिर्च चलेगा, बस ऐसे।
घी, काली मिर्च और जीरा चल सकता है,
जीरा भी चल सकता है, जीरा अदरक चलेगा, अदरक चलेगा, हींग नहीं चलेगा और कुछ नहीं चलेगा।
हींग नहीं।
इस तरह से कोशिश करना चाहिए जो एक महीना व्रत उदयापन करना है। ऐसे आज के कथा ही विश्राम।
स्नान और श्रीमद् भागवत,
प्रभात स्नान, दीपदान, तुलसी सेवन, भगवत श्रवण, उदयापन, बस
ये पांच नियम
मैं करना ही है।
किसी तीर्थ में जैसे किसी यमुना, किसी नदी में या कुंड में स्नान करने का विशेष फल कुछ ऐसे बताया।
और भी महत्व है, राधा कुंड में स्नान करो प्रतिदिन, जमुना स्नान करो नियम करके, वो तो और अच्छा है। जितना करो उतना ही अच्छा है।
समीप में कोई तीर्थ में कहीं हो,
समीप पे ना हो, दूर में हो, अगर तुम्हारे निष्ठा है तुम कर सकते हो, अच्छा है। प्रतिदिन जमुना स्नान, जमुना किनारे में जो रहता है, नहीं तो राधा कुंड स्नान, नहीं तो मानसी गंगा स्नान, ऐसे है।
मानो कुंड इत्यादि या कोई
ब्रज के बाहर तो उतना प्रयोजनीयता है नहीं, महात्म भी उतना ज़्यादा नहीं है। ब्रज में जो महात्म है,
गंगा।
तो गंगा के नाम में वो गंगा स्नान करेंगे, उत्तम है।